नमस्कार महुरेहान आप देख रहें मुंबई प्रेस चलिए एक नज़र डालेते हैं महाराष्ट और मुंबई शहर की कुछ बड़ी खबरों पर और सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली पुलीस ने कल जिस तरीके से 6 आतंकियों को गिरफतार किया है ये संदिग्द आतंकी जो है एक बड़ा धमाका करने वाले थे पूरी देश को दहलाने वाले थे दिल्ली पुलीस के मताबिक एक संदिग्द आतंकी को मुंबई के धरावी इलाके से भी गिरफतार किया गया है हाला कि इन सभी को कोर्ट में पेश किया गया जहां पर 14 दिनों की रिमांड इन सभी को मिली है दिल्ली पुलिस ने ऐसा बताया है और इस पूरे मसले को लेकर महाराश्ट में भी सियासत गरम है महाराश्ट के गरमंतरी दिली पुल से पाटिल जहां पुलिस के आला अधिकारियों के साथ एक बड़ी बैठाक इस पूरे मुल्दे को लेकर की वहीं दूसरी और महाराश्ट एटियस के चीफ वनीत अगरवाल ने एक प्रेस कॉंफरेंस करके इस पूरे प्रक्रण का वेउरा दिया कि कैसे दिल्ली पुलिस ने आतंकियों को गिरबतार किया और जहां तक तालुक संदिक्द आतंकी चान मुहमद और फस्रमीर कालिया का है मुंबई के धरावी इलाके से उसे कैसे गिरबतार किया गया इस पूरे मामले में तफसील से जानकारी जो है महाराश्ट के एटियस चीफ वनीत अगरवाल ने दी क्या कुछ कहा बनीत अगरवाल ने अपपे पूरे प्रेस कॉनफरेंस में आये सुनते हैं आदमी दारवी में रहता था, मैं बताना चांगा कि इसका काफी पुराना एक रिकॉर्ड है, पाकिस्तान में डी कंपनी के साथ इसके संबंध होने का, लगदा बीस साथ पुराना रिकॉर्ड है, हमारी नजर में आदमी था, लेकिन यह इंफरमेशन, कि यह जो केस हुआ है, यह इंफरमेशन हमारे पास नहीं थी, यह सेंट्रल एजनसी की इंफरमेशन थी, जो दिल्ली पुलिस को दी गए, और इस आदमी के बारे में बता सकता हूँ कि, नौ तारिक को इसने जाने का पोगर मनाया दिल्ली, और फिर यह इसने दस तारिक को पैसे भी ट्रांसफर कि यह लेकिन इसका कंफर्म यह बारा था टिकेट, तो तेरा तारिक को इसने वेटिंग लिस्ट छे में टिकेट लिया, गोल्डन टंपल एक्सप्रेस ट्रेन में, और शाम तक इसका टिकेट कंफर्म हो गया, और यह अकेला निजाम उद्दीन के लिए रवाना हो गया, इसके पास कोई explosive नहीं मिले, इसके पास कोई weapon नहीं मिला, जो भी information है वो डली पुलिस के पास है। कि जान मुहमद को लेकर जो है, जो खुलासे हुए हैं दिल्ली पुलिस के द्वारा, उसे कोटा गिरपतार किया गया है, कोटा से दिल्ली पुलिस के द्वारा महराष्ट ATS का यह भी कहना है कि मुंबई से उसे गिरपतार नहीं किया गया है, और नहीं गिरपतारी से पहले देवन फड़नवीस ने इन छे आतंकियों की गिरपतारी को लेकर और खास कर मुंबई से जो संदिग्द गिरपतार किया गया है उसके बारे में आईए सुनते हैं बहुत गंभीर बात है जिस प्रकार से देश के अंदर और विशेशुप से मुंबई जैसी जगह आतंकवादियों का पकड़ा जाना ये खत्रे की घंटी है मुझे लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान देनी के आवशकता है और ऐसे जो लोग घुसे हुए है आतंकवादी बनकर कहीं कहीं बैठे हुए ऐसे लोगों को धूनना बहुत जरूरी है क्योंकि अब हम ऐसी घटना नहीं होने देना चाहते है दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा आज कल चल रहा है OBC आरक्षण की OBC आरक्षण को लेकर पूरे महराष्ट में बीजेपी आंदोलन शुरू कर रही है कि सरकार जो है इसे जल से जल हर एक मुकामे में शामिल करे ताकि लोगों को फाइदा मिले और आने वाले कई महनगर पाले काउच के चुनाओं जो होने वाले हैं उसमें भी लोगों को फाइदा मिले और उमिद्वारों की फाइदा मिले क्योंकि उसी के हिसाब से परिसीमन के हिसाब से सीटे ताइं होंगी कि कितनी सीटे OBC की है, कितनी SBC की है और कितनी जनरल की है इसलिए BJP जो है अब इस पूरे मसले को लेकर कांदूलन का रूप दे रही है और ठाकरे सरकार से मांग कर रही है कि जल से जल ओवी सी आरक्षन को लेकर वो फैसला करे और इसी के मद्दे नज़र जो है पुने और सांगली जैसे इलाके में बीजे पी कारिकरताओं ने धर्णा परदर्शन किया और इस दोरान पुलिस ने उन्हें गरबतार भी किया तो यह थी मुंबई और महराज की कुछ बड़ी खबरें यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएए और हाँ और मोर वीडियोस सब्सक्राइब मुंबई प्रेस वेल आइकन दबराना भोलें